Students मैं माझाचहिंत रिपाठि ही आप सभी का अपने ही दिक्छाना पर वागत करता हूँ आज हम düンツ के आगे के टॉपिक के बार हमें ॅदिसकस क्या है करेंके तो आगे देखें किया दिया हुए human environment human environment क्या होता है? as mentioned earlier the environment consists of both natural and human factors तो इसके पहले ही हमने पढ़ा है कि जो हमारे इन्वार्मेंट होता है हमाँ पर नेचुरल और दोनों तरीके के जो फैक्टर है वो इन्वार्मेंट में क्या है आपको देखने को मिलेंगे तो यदि आप हुमन के इविलिवेशन के मनुस्ते क्या आगे पढ़ने के बारे में पढ़ेंगे तो पता चलेगा कि जो हुमन था वो पहले क्या करता था पश्यों को हंटर करता था और फिर उसको है ना संग रह करके उसी का यूज क्या है करता था ही कंप्लिटली डिपेंड अपन नेचर तो उस समय जो मनुस्ते था वो कंप्लिटली नेचर के उपर ही क्या था डिपेंड था ओवर दे यर्स मैन हैस मोडिफाइड इस इन्वायरमेंट तो फुल्फिल इस नीट लेकिन धीरे धीरे मनुस्ते ने क्या किया अपने आपकी अपनी ज़रुर्तों को पूरा करने के लिए अपनी नीट्स को फुल्फिल करने के लिए है क्या कि अपने आपको मौलिफाइड किया अपने आपको परिवड़तित क्या है किया तो डिसकवरी ऑफ़ फायर दे इन्योवेशन ओफ वीड इन आर्ट अप गुर ब्लड लाइफ क्या करपाई लोग सांथ में रहने लगे तो यह लिख है ग्रूप आपग्रूप्स ओफ फैमिले शांथ में रहने लग गये इस लेड तुब देवलपमेंट अफ गम्यूटी ए इन वीलेज़ेस और इस से क्या हुआ कम्यूटी का समाज और गाओं का क्या हु तो इससे क्या हुआ एक्टिविटी बढ़ी इंडेस्ट्रियल रिवेलवेशन क्या है बढ़ा लोगों को फूड और गुड्स की जादा जरुवत क्या है यहां पर इस्टार्ट हुई है ना मैं डिवलप सोसाइटी मेड लॉव एन इस्टेबलिस एकॉनियू जो लोग थे उन्होंने सोसाइटी डिवलप किया उसके कुछ नियम कानून है ना बनाए और अपनी एकॉनियू को भी क्या कि इस्टेबलिस के अपने भी है पैसे का जो लेंदेन मैंन है मननुस से है वह किसीन किसी कम्वनीटी का पार्ट हुता है किसिन किसी आप होता है इस्टेट का और नेशन का पार्ट होता है everyone individual is a part of some community and religious group तो जो एक व्यक्ति individual है वो किसी ने किसी community को किसी ने किसी जाती को किसी ने religious group को क्या करता है भिलॉब क्या है करता है तो दो क्या है किसी community when I say समाज है ना और किसी ने किसीilarग क्या करता है अगर या do you know the world today is called a global village है तो अभी का जो टाइम पिरेड है इसको अंग ग्लोबल विलेज क्या है बोल सकते हैं इस इस बिकॉज तुड़ेस वल्ड हैस बिन कॉंट्रक्टेड इन्टो वन यूनिट बाइदा एलेक्ट्रोनिक टेक्नोलोजी क्योंकि अभी का जो टाइम है वो हैना क्या है बिल्कुल ह्ना जोड़ा हुआ है एक अलग-अलग तरीके Kemal से Miral तो इंतर्नेट या व्लड वाेट करीके है जो आदेदातू है जो फिजिकल डिस्टेंस वोबव्ल को चुका है communication का जो तरीका है न или communication के फ्रू है ना लोग एक दूसरे के बहुत पास पास हो चुके है भले ही है न क्या है न फिजिकल डिस्टेंस भहुत जादा हो लेकिन internet और बहुत सारे अलग-अलग कम्मिन, Director of Keemirmge and Development के कारण है लोग क्या बहुत पास-पास है, Today, Man is a part of TECO world, where he can communicate with anybody in any part of world at any time. तो यो technological world है, उसमें, जो मनुश्य है, जो, वो क्या कर सकता है, किसी भी आदमी से, कहीं पर भी, किसी भी समय क्या कर सकता है, बात क्या है, कर सकता है. Similarly, technology achievements in transport help to reach far of places in a few आवर्स टेक्नलोजी के डिवलप्मेंट के कारण ही है ना जो लोग हैं वो ट्रांसकोर्ट के थ्रू है ना एक जगा से दूसरे जगा बहुत जल्दी क्या है बहुत सकते हैं Man is not living in isolation तो जो मनुष्ट से है वो isolation में एकांत में नहीं रह सकता है जैसे गॉर्मेंट अभी बोलती क्या कि कोरोना वाइरस में आपको isolate किया जाता है 14 दिन के लिए ना तो बहुत मुस्किल है 14 दिन के लिए रहना तो यह है कि इस टेक्नलोजिकल वाले में जो मनुष्ट से उसका isolation में रह पाना बहुत मुस्किल है ग्लोबल विलेच कर्छा कि वो क्या है थे जो परसन वो क्या है अपने आप को क्या कर रहे है मनुष्ट से है न वो क्या कर रहा है अपने आपको है ठीक है real तो क्या कर रहे है तिक ए फिल कर ही लाए है कि हम यहां पर है इसके लावा वो अलग अलग जगों पे भी अपने आपको क्या करता है देखता है कैसे देखता है कंप्यूटर के थूर है न या इंटरनेट के थूर है न तो देखे लिखा दिद यूनू में लिखे ले virtual reality is a computer stimulated environment where a person can feel his presence in the real as well as in a virtual places तो जो आदमी है वो अपने आपको किसी एक जगह में तो feel करी लाई इसके अलावा भी अलग अलग जगहों में अपने आपको feel क्या है करता है अगर देखी दिये हुए man impact on the environment मुनिश्ट का क्या impact environment के उपर man is an integral part of environment earlier man completely depend upon his environment but modern man has been able to change his environment as for his needs ना तो जो man है जो मनुस्से है वो क्या environment का क्या है बहुत महतुकूर पार्ट है भाग है earlier man completely depend upon a environment तो जो पहले के समय के लोग थे वो environment की उपर ही क्या थे depend थे बर जो modern आदमी है modern man है वो अपने हिसाब से अपने जरुतों के हिसाब से क्या करता है environment को ही क्या कर रहा है change क्या है कर रहा है man has played a dual role of beginning a developer as well as a polluter तो जो man है वो dual role या double है ना रोल यहां पर play कर रहा है कि वो developer तो ही है इसके साथ वो ही क्या है इसका polluter है वो अपने आपको बहुत ज्यादा develop तो कर ही रहा है लेकिन अपने environment को भी वो क्या कर रहा है pollute क्या है कर रहा है man has ruthlessly used the resources to fulfill his desire or money जो है वो बेरहमी सेहना या बहुत बुरे तरीके सेहना resources का यूज कर रहा है अपनी जरूरतों को पूरा करने के लिए this haphaz and over utilization of resources has led to environment pollution और इस अत्यधिक use के काराण over utilization के काराण resource के environment उसमें pollution चाओ रहा है बढ़ रहा है the unwanted and harmful agents in the natural environment causes environment pollution है तो जो harmful gases है agents है या जो natural environment है उसको क्या करते है यह गैसे क्या करते है पॉल्यूट क्या है करते है फर एक्जामपल एग्री कल्चरल डिवलप्मेंट इंट्रोड़क्टेड आर्टिफिस्यल केमिकल टू ग्रो प्रॉप्स ने इग्जामपल अब कैसे है न ठीक है यह हमको पॉल्यूट कर रही है तो अग्री कल्चर डिवलप्मेंट के लिए हम क्या करते है आर्टिफिस्यल केमिकल का यूज करते है जिससे जो क्रॉप से जो खेती हो बड़पाय प्रॉडक्शन का है उसका बड़पाय इस लेट तो प्रॉब्लम ऑफ लैंड डिग्रीट के कारण जो लैंड की क्वालिटी है वो क्या हो रही खतम क्या है और है सिमिलरली एक्सेशी विलकर एंड इंडस्ट्रियल इनमिनेशन है व्लैट तो इंक्रीजिन कारबन डियोक्षड और हम्फूल गैसे इन एक्मॉस्फेर जादा है ना क्या हो रहा है वीकल का यूज हो हो रहा है इस एक लेट वार्मिंग और इसके कारण जो ग्लोबल वार्मिंग वो क्या हो रही है बढ़ रहा है बहुत सारे हिल्थ प्रॉब्लम्ट भी देखने को मिल रहे हैं लगल में आपके वेकल पॉलूशन दिख रहा होगा आपको जहां पते कि बहुत सारी काड़िया है जहां से धुवा क्या है निकल रहा है तो यह अलग-अलग तरीके से हैं इंवार्मिंट को क्या करते हैं पॉलूट क्या है करते हैं तो मैं का इस तरीके से इंपक्ट एंवार्मिंट के उपर और मैं कैसे है अपने इंवार्मिंट को अच्छा रखे यह मैं के उपर ही क्य है ना समझें और उसके बाद उसका अंसर क्या है देंगे है ना थैंक यू